तो आज आप लोग सीखेंगे कि sridharacharya Sutra से किसी भी द्विघात समीकरण के मूल को कैसे ज्ञात करते हैं। यह टॉपिक क्लास 10th के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो चलिए आपको सिखाते हैं। नमस्कार, मेरा नाम शुभम सिंह पटेल है। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Kirtiman future classes में। उससे पहले आपको हम कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट बताते हैं कि द्विघात समीकरण का व्यापक रूप क्या होता है। A x square plus b x plus c is equal to zero. अगर आपने इससे पहले के हमारे वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में वहां से आप देख सकते हैं। चाहे आपको बहुपद का गुणनखंड करना हो या द्विघात समीकरण का गुणनखंड करना है, किसी भी टॉपिक पर अगर आपको प्रॉब्लम है तो कमेंट जरूर करिएगा। अगर वीडियो इससे पहले के देखने हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में वहां से आप देख सकते हैं और सीख सकते हैं। तो चलिए हम आपको सिखाते हैं कि sridharacharya Sutra से किसी भी द्विघात समीकरण के मूल को कैसे ज्ञात करते हैं। तो सबसे पहले आपको कुछ समझना होगा कि द्विघात समीकरण का व्यापक रूप क्या होता है। उसी की तुलना से हम श्रीधराचार्य के सूत्र से हम क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। तो द्विघात समीकरण का व्यापक रूप, द्विघात समीकरण का व्यापक रूप होता है, व्यापक रूप होता है a x square plus b x plus c is equal to zero, और जहां ए क्या हो does not equal to zero, a का मान क्या हो जीरो नहीं होना चाहिए, तभी वह क्या होगा द्विघात समीकरण होगा। तो चलिए ये क्या है द्विघात समीकरण का व्यापक रूप है। तो किसी भी द्विघात समीकरण के व्यापक रूप के लिए श्रीधराचार्य ने एक सूत्र दिया, वह सूत्र इस प्रकार है। श्रीधराचार्य sridharacharya Sutra है x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c बटे टू ए। इस द्विघात समीकरण के लिए श्रीधराचार्य का सूत्र है x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a, जहाँ b क्या है, जहाँ b x का गुणांक है और a क्या है एक्स स्क्वायर का गुणांक है और c क्या है कांस्टेंट है। तो ये कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट थे कि श्रीधराचार्य का सूत्र क्या होता है, x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a, ये श्रीधराचार्य का सूत्र होता है। चलिए हम आपको श्रीधराचार्य के सूत्र की सहायता से किसी भी द्विघात समीकरण के मूल को ज्ञात करके सिखाएंगे, आप बिल्कुल आसानी से सीख जाएंगे। तो चलिए, जैसे हमने पहला क्वेश्चन लिया, उस क्वेश्चन को चलिए हम सॉल्व करते हैं, बिल्कुल ध्यान से सीखिएगा।
चलिए हम sridharacharya सूत्र से इस समीकरण को सॉल्व करेंगे। इसको आप समीकरण नंबर एक मानेंगे, लिखेंगे sridharacharya Sutra. Sridharacharya Sutra क्या होता है किसी भी द्विघात समीकरण के लिए, जैसे द्विघात समीकरण का व्यापक रूप होता है a x square plus b x plus c is equal to zero. तो श्रीधराचार्य का सूत्र होता है x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. ये देखिए क्या है, द्विघात समीकरण का व्यापक रूप है। ये क्या है, व्यापक, ये दूसरा है समीकरण नंबर, ये है व्यापक, व्यापक रूप है द्विघात समीकरण का। तो आप क्या करेंगे, जो द्विघात समीकरण जिसका आपको गुणनखंड निकालना होगा उसकी तुलना आप क्या करेंगे, द्विघात समीकरण के व्यापक रूप से करेंगे। तो चलिए हम इसकी तुलना इससे करते हैं। देखिए आप इसकी तुलना a x square plus b x plus c की तुलना आप इससे करेंगे। देखिए क्या है, दो एक्स स्क्वायर माइनस तेरह एक्स प्लस बीस। तो चलिए तुलना करते हैं। देखिए यहाँ क्या है, यहाँ देखिए एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ क्या है, ए है। और इस प्रकार समीकरण नंबर एक में भी देखिए, चलिए समीकरण नंबर एक की हम समीकरण नंबर दो से तुलना करते हैं। देखिए एक्स स्क्वायर यहाँ भी है, एक्स स्क्वायर यहाँ भी है, यहाँ एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, ए है, और यहाँ एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, दो है। तो यहाँ से क्या निकल कर आया, ए इज इक्वल टू दो निकल कर आया। देखिए एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ क्या है, देखिए एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ दो है, यहाँ एक्स स्क्वायर का गुणांक ए है, यानी ए इज इक्वल टू क्या हो गया, दो हो गया। यानी एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ क्या है, एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ ए है और यहाँ एक्स स्क्वायर का गुणांक दो है, तो यहाँ से ए इज इक्वल टू दो हो गया, यानी ए इज इक्वल टू दो हो गया। इसी प्रकार देखिए, इसी प्रकार फिर से करेंगे तुलना। यहाँ देखिए बी है, तो यहाँ b is equal to क्या हो जाएगा, x का गुणांक क्या है, b है, वो भी कौन सा b है, प्लस का b है, यहाँ आगे का चिन्ह क्या है, प्लस का है, तो आप प्लस ले लेंगे। यहाँ देखिए x का गुणांक क्या है, प्लस का b है, और यहाँ x का गुणांक क्या है, माइनस का तेरह है, तो यहाँ से क्या निकल कर आएगा, माइनस तेरह, b is equal to minus तेरह निकल कर आया। यहाँ देखिए c यानी कांस्टेंट, यहाँ क्या है, यहाँ c है, तो यहाँ क्या है, कांस्टेंट यानी बीस है, तो c is equal to बीस निकल कर आया। ये आप समझ गए होंगे। आप क्या करेंगे, समीकरण एक और समीकरण दो की तुलना करेंगे और वहाँ से ए बी और सी का मान को निकालेंगे। तो हमने कुछ किया नहीं, यहाँ से हमने तुलना कर दिया।
देखिए एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ क्या है, दो है, और यहाँ एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, ए है, तो यहाँ से ए इज इक्वल टू दो निकल कर आया। इसी प्रकार देखिए एक्स का गुणांक यहाँ क्या है, बी है, और यहाँ एक्स का गुणांक क्या है, माइनस तेरह, तो यहाँ से बी इज इक्वल टू क्या निकल कर आया, माइनस तेरह, यहाँ सी है और यहाँ क्या है, बीस है, तो यहाँ से सी इज इक्वल टू क्या निकल कर आया, बीस निकल कर आया। तो यहाँ से मान क्या निकल कर आए, ए इज इक्वल टू दो हो गया, बी इज इक्वल टू तेरह हो गया, यहाँ प्लस है तो किसी भी चर या अचर के सामने प्लस का चिन्ह लगा रहता है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, तो यहाँ से बी इज इक्वल टू तेरह हो गया, सी इज इक्वल टू बीस हो गया। तो चलिए हम ये जो मान निकल कर आया है ये कहाँ रखेंगे, sridharacharya Sutra में। तो लिखिए sridharacharya Sutra से, बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। sridharacharya Sutra से sridharacharya Sutra क्या होता है, x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, देखिए माइनस बी, यहाँ बी की जगह पर क्या रखेंगे, बी की जगह, हाँ सॉरी माइनस तेरह है, देखिए बी की जगह पर आप क्या रखेंगे, माइनस तेरह रखेंगे, तो यहाँ से क्या निकल कर आएगा, बी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ देखिए बी की जगह पर माइनस तेरह रख देंगे, माइनस पहले से है तो इसको आप कोष्टक में कर देंगे, plus minus under root b की जगह पर आप क्या रखेंगे, माइनस तेरह रखेंगे, तो माइनस तेरह का होल स्क्वायर हो गया, माइनस फोर ए की जगह पर आप क्या रखेंगे, ए की जगह पर दो रख देंगे, तो यहाँ गुणा करके दो लिख देंगे, गुणे सी की जगह पर क्या रखेंगे, बीस रख देंगे, बटे कितना कर देंगे, बटे दो ए, ए का मान कितना है, ए का मान दो है। हमने कुछ किया नहीं, जो sridharacharya Sutra है उसमें हमने ए के ए और बी और सी की जगह पर मान को पुट कर दिया, बस इसको सॉल्व करेंगे, जो आएगा वही क्या होगा, इसका मूल होगा। तो यहाँ से देखिए क्या निकल कर आएगा, इज इक्वल टू, यहाँ देखिए माइनस गुणे माइनस करेंगे तो प्लस का तेरह हो जाएगा, माइनस प्लस माइनस हो गया अंडर रूट, माइनस तेरह का होल स्क्वायर करेंगे तो प्लस का हो जाएगा तेरह, तेरह में कितना होता है एक सौ उनहत्तर, ये स्क्वायर करेंगे तो तेरह में तेरह का गुणा करेंगे तो एक सौ उनहत्तर हो जाएगा, यहाँ माइनस है तो माइनस लिख देंगे, इसका गुणा कर देंगे। देखिए गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार दूनी आठ और <clears throat> बीस, चार दूनी आठ और एक सौ साठ हो जाएगा। यहाँ से एक सौ साठ हो गया, बटे कितना हो जाएगा, बटे दो दूना चार हो गया। बस हम यहाँ से कैलकुलेशन कर रहे हैं, बस और कुछ नहीं है। चलिए आगे हम यहाँ थोड़ा मिटा कर आपको बताते हैं। तो यहाँ से क्या आएगा, इज इक्वल टू, देखिए इज इक्वल टू हो गया, इज इक्वल टू देखिए तेरह हो गया प्लस माइनस अंडर रूट, एक सौ उनहत्तर में से एक सौ साठ को घटाएंगे तो कितना आएगा, नौ आ गया, बटे कितना हो जाएगा, चार हो गया। देखिए is equal to तेरह प्लस माइनस नौ का वर्गमूल लेंगे तो कितना आएगा, तीन आएगा, तो यहाँ आप तीन लिख देंगे, यहाँ जो आएगा उसका वर्गमूल लेकर लिखेंगे तो तीन हो गया, बटे कितना हो गया, चार हो गया। अब आप लिखेंगे प्लस चिन्ह लेने पर, यहाँ देखिए प्लस और माइनस का चिन्ह है तो एक बार आप प्लस चिन्ह लेंगे, प्लस चिन्ह लेने पर तो प्लस का चिन्ह लेंगे तो यक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, तेरह प्लस तीन बटे चार, यानी तेरह में तीन को जोड़ेंगे तो सोलह बटे चार, यानी क्या हो गया, चार। तो यक्स इज इक्वल टू एक मूल क्या निकल कर आया, चार। अब लिखेंगे आप माइनस चिन्ह लेने पर, चलिए माइनस चिन्ह लेने पर क्या हो जाएगा, यक्स इज इक्वल टू हो जाएगा तेरह माइनस तीन बटे चार। तो इसको सॉल्व करेंगे, तेरह में से तीन को घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, दस, दस बटे चार, देखिए कट रहा है दो दूना चार, दो पंचे दस, तो यहाँ से देखिए पाँच बटे दो हो गया। तो मूल क्या निकल कर आए, यहाँ देखिए हम यहाँ लिखते हैं तो मूल हमारा निकल कर आया, मूल इज इक्वल टू क्या हो गया, यानी यक्स के मान क्या निकल कर आए, यक्स के मान क्या निकल कर आए, देखिए पहला मान क्या निकल कर आया, पहला चार और पाँच बटे दो, तो यहाँ आप चार और पाँच बटे दो लिख देंगे, तो यही क्या निकल कर आया, मूल निकल कर आया, यानी यक्स का मान क्या निकल कर आया, यक्स इज इक्वल टू क्या निकल कर आया, पहला मूल चार और दूसरा पाँच बटे दो, यही क्या हो गए, इसके मूल हो गए। तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में ज़रूर आया होगा। तो चलिए उम्मीद करते हैं आपको समझ में ज़रूर आया होगा, इसलिए चलिए हम आपको कुछ क्वेश्चन देते हैं, उसे आप करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए हम आपको क्वेश्चन दे रहे हैं, उसे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर करके बताएंगे। तो उम्मीद करते हैं इसे आप समझ गए होंगे बिल्कुल आसानी से, थोड़ा सा कैलकुलेशन करना है, बाकी इसमें कुछ है नहीं। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप द्विघात समीकरण से तुलना कर देंगे, तुलना करके ए बी सी का मान निकालेंगे और sridharacharya सूत्र में ए बी सी की जगह पर मान को पुट करेंगे और उसको थोड़ा सा कैलकुलेशन करेंगे प्लस चिन्ह लेने पर और माइनस चिन्ह लेने पर, उसके बाद जो निकल कर आएगा वही क्या होगा, मूल होगा। तो उम्मीद करते हैं आपको ये समझ में ज़रूर आया होगा। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लीजिए। चलिए हम आपको क्वेश्चन देते हैं, उसे आप करके ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जैसे हम दे रहे हैं three x square plus four x minus four is equal to zero, इसे आप हल करके इसका कमेंट बॉक्स में उत्तर ज़रूर देंगे कि इसके मूल क्या निकल कर आएंगे। तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में ज़रूर आया होगा। समझ में आया हो तो एक लाइक करिएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। चलिए फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद, भारत माता की जय।